हेलो एंड welcome दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल electrical Acharya में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट के बारे में, जिसका नाम है पावर। कई बार कॉम्पिटिटिव exam में हमसे पावर और उससे रिलेटेड फॉर्मूलेज के बारे में पूछ लिया जाता है। तो इस वीडियो में हम इन्हीं फॉर्मूलेज के बारे में अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे और जानेंगे कि पावर को कैलकुलेट करने के अलग-अलग फॉर्मूले कौन-कौन से हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, पावर की जो एसआई यूनिट होती है वो क्या होती है? पावर की जो एसआई यूनिट होती है वो होती है वॉट, राइट। पर सिस्टम में जनरली हमारे जो लोड्स होते हैं उनकी कैपेसिटी काफ़ी ज़्यादा होती है, इसीलिए इसे जनरली हम जो मेजर करते हैं वो वॉट्स में मेजर करते हैं। अब electrical सिस्टम में हमारे पास दो तरह के पावर सोर्सेज अवेलेबल हैं। कौन-कौन से? डीसी पावर सोर्स और AC power सोर्स, ये सभी आप जानते हैं, ठीक है। अब अगर आपका कोई सर्किट अगर डीसी पावर सप्लाई से कनेक्टेड है तो इस सर्किट का आपको पावर निकालना है तो कैसे निकाल सकते हैं? फॉर एग्जांपल, अगर मैं एक डीसी सर्किट बनाऊं तो यहाँ पे मैंने एक डीसी सर्किट बनाया, इस डीसी सर्किट का वोल्टेज है V और इस डीसी सर्किट के साथ मैंने एक रेजिस्टेंस R कनेक्ट कर दिया, राइट। और इस सर्किट में जो करंट फ्लो हो रहा है उसकी वैल्यू है I। अब इस डीसी सर्किट का अगर आपको पावर कैलकुलेट करना है तो उसको बहुत आसान फॉर्मूले की मदद से हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं, वो है वोल्टेज इनटू में करंट, राइट। तो किसी भी डीसी सर्किट का जो पावर कंजप्शन होता है उसे हम वोल्टेज इनटू करंट इस फॉर्मूले की मदद से बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। अब बात करते हैं AC सर्किट के बारे में। AC सर्किट में जब हमें पावर कैलकुलेट करनी होती है, इसके लिए हमारा फॉर्मूला थोड़ा सा चेंज हो जाता है। आप सभी जानते हैं कि AC Supply हमारे पास दो तरह से अवेलेबल है। फर्स्ट टाइप की जो पावर सप्लाई AC में हम, हमारे पास अवेलेबल है वो है single phase, single phase supply, right. और दूसरी तरह की जो पावर सप्लाई हमारे पास AC में अवेलेबल है वो कौन सी है, आप सभी बहुत अच्छे से जानते हैं, वो है three phase supply. चलिए, ये तो हमें पता चल गया सप्लाई के बारे में। अगर हमारे पास AC Supply है तो वो या तो single phase AC Supply होगी या फिर three phase AC Supply होगी। बहुत ही बढ़िया। अब सिंगल फेज का पावर कैलकुलेट करना है, कोई सर्किट हमारा single phase supply से चल रहा है तो इसके लिए क्या फॉर्मूला है? तो इसके लिए बहुत आसान फॉर्मूला है। अगेन पावर निकालेंगे, पावर के लिखेंगे वोल्टेज इनटू करंट, राइट। तो ये तो डायरेक्ट यहीं से कॉपी पेस्ट कर दिया, पर यहाँ पे एक एक्स्ट्रा टर्म आ जाता है जिसे कहते हैं हम कॉस फाई। और ये कॉस फाई क्या होता है? बिल्कुल सही पहचाना आपने, कॉस फाई को कहा जाता है पावर फैक्टर। पावर फैक्टर होती क्या चीज है? पावर फैक्टर कुछ नहीं है, पावर फैक्टर जो होता है वो होता है किलोवाट और केवीए का रेशियो। इससे हमें पता क्या चलता है? इससे हमें वोल्टेज और करंट के बीच का फेज डिफरेंस पता चलता है, मतलब वोल्टेज लीड कर रहा है या करंट लीड कर रहा है, इसका हमें पता चलता है, राइट। अब आप में से कई लोगों के मन में ये डाउट आ रहा होगा, वोल्टेज लीड करता है या करंट लीड करता है, इससे फर्क क्या पड़ता है? इससे फर्क ये पड़ता है कि हमें सर्किट के नेचर के बारे में पता चलता है कि सर्किट हमारा इंडक्टिव नेचर का है या फिर कैपेसिटिव नेचर का है या फिर रेजिस्टिव नेचर का है, इस तरह का, अ, नेचर हमें पता चल पाता है। तो सिंगल फेज सर्किट की मैं बात करूं तो सिंगल फेज में अगर मुझे पावर कैलकुलेट करनी है तो कैसे करेंगे? आसान सा फॉर्मूला है, voltage into current into cos phi, यानी वी आई कॉस फाई। तो ये बहुत आसान फॉर्मूला है, हमें याद रखना है। चलिए अब बढ़ते हैं थ्री फेज सप्लाई की तरफ। थ्री फेज सर्किट में अगर आपको पावर कैलकुलेट करनी है तो कौन सा फॉर्मूला यूज करें? तो थ्री फेज पावर सर्किट में पावर कैलकुलेट करने के लिए जो फॉर्मूला है वो बेहद आसान है, आप सभी जानते हैं। तो एक फॉर्मूला तो क्या है, power is equal to under root three V L I L cos phi, right. और पावर कैलकुलेट करने का एक और फॉर्मूला है थ्री फेज सर्किट में ही, वो है three into V P H I P H cos phi. अब आप बोलेंगे सर ये तो आपने दुविधा में डाल दिया। क्यों दुविधा में डाल दिया? कि दोनों में से यूज कौन सा करें। आपके मन में भी ये क्वेश्चन कई बार आता होगा कि फॉर्मूला तो दो होते हैं और ये फिर कई बार आप गलती भी कर देते हैं, under root three V L I L लिखने के बदले under root three V P H I P H कई बार टिक कर देते हैं, या ऑप्शंस में ऐसे दिया होता है। तो दोनों में से कौन सा फॉर्मूला इस्तेमाल किया जाए और दोनों में फर्क क्या है? तो इस फर्क को समझने के लिए आपको एक बेसिक डिफरेंस जानना होगा थ्री फेज सप्लाई के साथ कनेक्टेड लोड्स के बारे में। आप सभी जानते हैं थ्री फेज सप्लाई के साथ हम दो तरह के लोड्स को कनेक्ट कर सकते हैं। पहला तरह का जो लोड होता है उसे स्टार कनेक्टेड लोड कहा जाएगा और दूसरे तरह का हम किस तरह का लोड कनेक्ट कर सकते हैं, बिल्कुल सही पहचाना आपने, डेल्टा कनेक्टेड लोड। तो एक होगा स्टार कनेक्टेड लोड और दूसरा होगा डेल्टा कनेक्टेड लोड। अब आप सभी जानते हैं कि स्टार कनेक्टेड लोड्स में क्या होता है। स्टार कनेक्टेड लोड्स में लाइन करंट और फेज करंट की वैल्यू बराबर होती है, यानी लाइन करंट और फेज करंट बराबर होता है। जबकि स्टार कनेक्टेड लोड में ही लाइन वोल्टेज जो होता है वो क्या होता है, वो होता है under root three V P H. ठीक है, ये रिलेशन याद रखना है हमें। ऐसे ही डेल्टा कनेक्टेड लोड के बारे में बात करते हैं, चलिए देखते हैं डेल्टा कनेक्टेड लोड में क्या रिलेशंस होते हैं। डेल्टा कनेक्टेड लोड में लाइन करंट जो होता है वो किसके बराबर होता है, वो होता है under root three I P H, right. जबकि यहाँ पे लाइन वोल्टेज और फेज वोल्टेज की वैल्यू बराबर होती है। तो ये एक छोटा सा रिलेशन है जो आप सभी को याद रखना है, जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। स्टार कनेक्शन, लाइन करंट और फेज करंट बराबर, डेल्टा कनेक्शन, लाइन वोल्टेज और फेज वोल्टेज बराबर है। अब आप बोलोगे सर चलो ठीक है आपकी बात मान ली, पर ये फॉर्मूला आया कैसे, कैसे याद रखेंगे कि कौन सा फॉर्मूला है? बहुत आसान तरीका है। देखो सिंगल फेज सप्लाई का फॉर्मूला तो याद रहेगा, क्या होता है, voltage into current into cos phi. तो ये जो सिंगल फेज सप्लाई है तो वोल्टेज होगी वो पर फेज वोल्टेज होगी, यानी एक फेज की वोल्टेज ही होगी। ऐसे ही करंट जो होगा वो भी एक फेज का ही होगा, ठीक है। तो मैं ये आपको डेरिवेशन करके दिखा रहा हूँ कि कैसे थ्री फेज का पावर निकलता है। अगर सिंगल फेज की पावर है V phase into I phase into cos phi, तो अगर मुझे थ्री फेज सर्किट की पावर निकालनी है तो क्या करना पड़ेगा, तीन से मल्टीप्लाई कर दो। अगर एक फेज की पावर है voltage into current cos phi, तो थ्री, तीन फेज की पावर क्या होगी, three V P H I P H cos phi. ये तो आसान था, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज देखिए आप, इसी को अगर मुझे, अगर आपका लोड डेल्टा कनेक्टेड है या स्टार कनेक्टेड है वो आपको दिया जाएगा। तो सपोज कीजिए कि मुझे बोला गया है कि जो हमारे पास लोड है वो मेरा लोड कैसा है, स्टार कनेक्टेड है। तो assume load is star connected, हमने अज्यूम किया कि जो हमारा लोड है वो कैसा है, स्टार कनेक्टेड है। तो क्या होगा, स्टार कनेक्टेड लोड में देखिए जो फेज वोल्टेज है उसकी अगर वैल्यू निकालना चाहे तो कैसे निकाल सकते हैं, हम लिख सकते हैं V phase is equal to line voltage divide by root three, ठीक है। बस इसी फॉर्मूले को हमें रख देना है इस इक्वेशन नंबर वन में। तो लिख देते हैं V three phase is equal to three तो ऐसे ही आ जाएगा। अब वी फेज के बराबर बदले हम क्या लिख सकते हैं, अगर स्टार कनेक्टेड लोड है तो वी फेज के बदले हम लिख सकते हैं V L divide by root three. तो मैं यहाँ लिखता हूँ V L divide by root three, okay. अब नेक्स्ट टर्म यहाँ पे देखिए क्या है, नेक्स्ट टर्म है यहाँ पे I phase. Star connected load में अभी मैंने आपको बताया था कि लाइन करंट और फेज करंट की वैल्यू बराबर होती है, यानी फेज करंट के बदले यहाँ पे लाइन करंट लिख दूं तो लिख सकता हूँ, क्या माना हुआ है, पर यहाँ पे ये चीज याद रखनी है कि माना हमने क्या हुआ है कि लोड हमारा स्टार कनेक्टेड है। तो स्टार कनेक्टेड लोड में मैं लिख सकता हूँ लाइन करंट और फेज करंट बराबर है, तो आई फेज के बदले मैं लिख सकता हूँ I L, ठीक है। इसमें तो कोई समस्या नहीं होनी चाहिए I hope. इसके बाद कॉस फाई तो वैसा ही रहने वाला है। अब बेसिक मैथ्स में आप सभी जानते हैं, अगर मैं थ्री को कुछ इस तरह से लिख सकता हूँ, राइट। देखो under root three multiply by under root three किसके बराबर होता है, थ्री के बराबर ही होता है। तो ऐसे ही मैंने यहाँ पे थ्री को तोड़ के लिख दिया under root three multiply under root three, और ये मल्टीप्लाई हो गया V L by root three से, मल्टीप्लाई हो गया I L cos phi से। अब आप थोड़ा बहुत समझ रहे होंगे हम किस तरफ जा रहे हैं। तो यहाँ पे आप देखिए कि मैं क्या कर सकता हूँ, इस रूट थ्री से इस रूट थ्री को काट दूंगा। तो अगर आपका स्टार कनेक्टेड लोड है तो यहाँ पे एक और फॉर्मूला हमें मिल गया। कौन सा फॉर्मूला मिल गया कि we three phase बराबर हो जाएगा under root three V L I L cos phi.
ठीक है, तो यहाँ से ये फॉर्मूला हमें याद रखना है कि स्टार कनेक्टेड लोड के लिए हम लिख सकते हैं under root three V L I L cos phi, जबकि डेल्टा कनेक्टेड लोड के लिए हम सेम फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, किसी के लिए भी यूज कर सकते हैं, आप दोनों को डिराइव कर सकते हो। आप ये जो दो इक्वेशंस मैंने लिखी हैं, ये दो इक्वेशंस आपको याद रखनी है कि स्टार कनेक्टेड लोड में लाइन करंट और फेज करंट बराबर होता है, जबकि डेल्टा कनेक्टेड लोड में लाइन करंट और फेज करंट में फर्क होता है। तो क्वेश्चन में अगर आपसे पूछा गया है डेल्टा कनेक्टेड लोड की पावर का फॉर्मूला, तो आप ये वाला यूज करेंगे P is equal to three V P H I P H cos phi, जबकि स्टार कनेक्टेड लोड के लिए आप कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे, under root three V L I L cos phi. ठीक है, तो लेट्स रिवाइज कि हमने इस वीडियो में क्या सीखा। इस वीडियो में दोस्तों हमने सीखा डीसी सर्किट की पावर निकालना सीखी, उसके लिए क्या फॉर्मूला है हमने याद करा, power is equal to V I. ठीक है, फिर हमने जाना कि सिंगल फेज सप्लाई की कैसे पावर कैलकुलेट करते हैं, उसके लिए एक फॉर्मूला होता है P V P H I P H, वो हमने डायरेक्ट डीसी से लिया हुआ है। और AC सर्किट्स में एक एक्स्ट्रा टर्म आ जाती है जिसे हम लोग कहते हैं पावर फैक्टर, जो कि होता है किलोवाट अपॉन केवीए का रेशियो। तो AC सर्किट का जो फॉर्मूला है, AC सर्किट में पावर कंजप्शन का जो फॉर्मूला है वो क्या है, V P H I P H cos phi, या आसान भाषा में वी आई कॉस फाई। फिर हमने जाना थ्री फेज सप्लाई के लिए फॉर्मूला। थ्री फेज सप्लाई के लिए मैंने आपको बताया कि थ्री फेज सप्लाई के लिए अगर आपको पावर निकालनी है तो सबसे पहले क्या करेंगे, सिंगल फेज की पावर लिखो और उसे थ्री से मल्टीप्लाई कर दो। ठीक है, अब ये तो एक जेनरिक फॉर्मूला है, स्टार के लिए कहो या डेल्टा के लिए कहो, ये तो जेनरिक फॉर्मूला है। पर अगर आपका लोड हम स्टार कनेक्टेड मान रहे हैं तो स्टार कनेक्टेड लोड में हमें पता है कि फेज करंट और लाइन करंट की वैल्यू बराबर होती है, इसीलिए फेज करंट के बदले हमने लिख दिया लाइन करंट, जबकि वीपीएच के बदले हम लिख सकते हैं वीएल बाय रूट थ्री। ठीक है, फिर हमने क्या करा, तो हमने थ्री को दो टुकड़ों में डिवाइड किया, under root three under root three, और एक अंडर रूट थ्री से दूसरा अंडर रूट थ्री कट गया, इसीलिए हमें पावर का स्टार कनेक्टेड लोड में एक और फॉर्मूला मिला, वो मिला under root three V L I L cos phi. ठीक है, तो आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई तो ये वीडियो आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। Thank you.